छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं वो सभी स्टूडेंट इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखें। छत्तीसगढ़ में जो है cg vyapam ने जो है बड़ी भर्ती निकाला है। sahayak grade 3 एवं डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर जो है भर्ती होना है और ये सीधी भर्ती होगा। डाटा एंट्री ऑपरेटर और sahayak grade 3 के लिए आपको आवेदन कब से करना है, लास्ट डेट कब है, परीक्षा आपका कब होगा, सिलेबस और एग्जाम पैटर्न जो है कैसे होगा sahayak grade 3 का, और इसमें शैक्षणिक योग्यता क्या है, कौन अप्लाई कर सकता है, कौन अप्लाई नहीं कर सकता। तो कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सभी डाउट जो है क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले बात करें कि आपको आवेदन कब से करना है। तो ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि है 10 नवंबर से जो है स्टार्ट हो गया है और ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट है 2 दिसंबर रात के 11:59 तक जो है आप 2 दिसंबर तक जो है आवेदन आप कर सकते हैं। वहीं बात करें त्रुटि सुधार का, यदि आपने फॉर्म फिल करते समय आपसे कोई भी गलती हो जाता है तो आप जो है 3 से 5 दिसंबर तक जो है उसमें सुधार कर सकते हैं। और प्रवेश पत्र जारी, आपका एडमिट कार्ड जो है 10 दिसंबर को आएगा। और परीक्षा की तिथि ये संभावित है कि ये डेट चेंज भी हो सकता है या फिर इसी डेट को 19 दिसंबर को जो है आपका एग्ज़ाम होगा और रविवार को पड़ेगा दिन। और परीक्षा के समय की बात करें तो सुबह 9 बजे से 12:15 तक जो है आपका एग्ज़ाम होगा। और परीक्षा केंद्र प्रदेश के 16 जिला मुख्यालयों में। जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे तो अपने हिसाब से आप जो है परीक्षा केंद्र जो है सेलेक्ट कर लीजिए। वहीं बात करें परीक्षा शुल्क की, आपको आवेदन शुल्क कितना देना होगा, तो जनरल कैटेगरी के लिए जो है 350 रुपये है, OBC के लिए 250 रुपये और SC ST वर्ग के लिए जो है 200 रुपये का परीक्षा शुल्क है। अब बात करते हैं sahayak grade 3 एवं कंप्यूटर ऑपरेटर के सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न, कैसे क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे और कितने क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आएंगे और माइनस मार्क होगा या नहीं होगा। तो मैं आपको बता दूं कि डाटा एंट्री ऑपरेटर और sahayak grade 3 के लिए आपको समय जो है 3 घंटे दिए जाएंगे और प्रश्न जो है 200 होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए 1 नंबर होंगे और 1/4 अंक की कटौती होगी, यानी कि आपका माइनस मार्क रहेगा। यदि आपने 4 क्वेश्चन अगर गलत कर दिया तो आपका 1 नंबर और एक्स्ट्रा जो है कट जाएगा। अब बात करें कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, तो सामान्य ज्ञान से आपका 50 नंबर का आएगा, सामान्य कंप्यूटर ज्ञान का आपका 30 नंबर का, सामान्य मानसिक योग्यता रीजनिंग जिसे बोलते हैं 30 अंक का, सामान्य गणित 30 अंक का आएगा और सामान्य हिंदी जो है 40 अंक और सामान्य अंग्रेजी जो है 20 अंक का आएगा। और बात करें हम शैक्षणिक योग्यता के, तो UGC से प्राप्त विश्वविद्यालय से द्वितीय श्रेणी में डिग्री उत्तीर्ण एवं किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से डाटा एंट्री ऑपरेटर में, जिसमें 1 वर्षीय डिप्लोमा प्रमाण पत्र तथा कंप्यूटर में अंग्रेजी एवं हिंदी में 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति आपका होना चाहिए। यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर में आपका फॉर्म फिल करने के लिए यदि आपने 12वीं पास किया है और आपके पास ITI Copa किया है या फिर DCA किया है, PGDCA किया है या फिर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करें कि कौशल परीक्षा जो है कैसे होगा। इसमें सबसे पहले तो आपका एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जो है कौशल परीक्षा आपका कैसे लिया जाएगा। तो लिखित परीक्षा में सफल उम्मीदवारों के प्रावीण्य सूची निर्मित की जाएगी। प्रावीण्य सूची में से विज्ञापित पदों की प्रवर्ग संख्या के 5 गुना उम्मीदवारों को कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। यदि आपका लिखित एग्ज़ाम जो 200 नंबर का होगा उसमें आपका अच्छा परफॉर्मेंस रहता है, आप अच्छा अंक अर्जित करते हैं तो आपको कौशल परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। और कौशल परीक्षा का एग्ज़ाम कैसे होगा, तो कंप्यूटर में अंग्रेजी में 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा होना चाहिए, जो आपका 50 अंक आएगा। अंग्रेजी एवं हिंदी उक्त कौशल परीक्षा में जो है पृथक पृथक उत्तीर्ण होने चाहिए। आपको इतना मार्क्स जो है आपको अर्जित करने ही होंगे। तो 50-50 अंकों की कौशल परीक्षा होगा। 50 नंबर का आपका हिंदी का आएगा और 50 नंबर जो है इंग्लिश का आएगा आपके टाइपिंग में। तो जनरल और OBC category वालों को 50 में जो है 35 अंक लाने होंगे। वही बात करें SC और ST को आपको 30-30 अंक जो है लाने होंगे परीक्षा में पास होने के लिए कौशल परीक्षा में। फिर अंग्रेजी एवं हिंदी भाषा की कंप्यूटर कौशल परीक्षा में उत्तीर्ण उम्मीदवारों की लिखित एवं कौशल परीक्षा में प्राप्त अंकों के योग के आधार पर प्रावीण्य सूची जारी की जाएगी। यानी कि आपका जो लिखित एग्जाम होगा 200 अंक का और 50-50 का यानी 100 नंबर का आपका कौशल परीक्षा होगा। दोनों को मिलाकर जो है एक एवरेज तैयार किया जाएगा, उसके हिसाब से जो है आपका मेरिट लिस्ट जो है जारी किया जाएगा। और साथ ही साथ आप बात करें तो आपका चयन जो है किस तरह से होगा, अगर सभी का अंक अगर समान रहा तो प्रावीण्य सूची में से विज्ञापित पदों की प्रवर्ग संख्या के 3 गुना उम्मीदवारों को दस्तावेज के परीक्षण के लिए बुलाया जाएगा, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा कि आपके पास जो प्रमाण पत्र है वो सही है या नहीं। फिर दस्तावेज के परीक्षण में पात्र पाए गए उम्मीदवारों की लिखित एवं कौशल परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर प्रावीण्य सूची छत्तीसगढ़ शासन के आरक्षण सेक्टर के अनुसार विज्ञापित पदों की पूर्ति की जाएगी। नेक्स्ट की बात करें तो समान, यदि आपका अंक समान होने की स्थिति में उम्मीदवारों के जन्म दिनांक के आधार पर वरिष्ठ उम्मीदवार का नाम वरीयता क्रम में ऊपर रखा जाएगा। यानी अगर आपका दो जने का अगर इक्वल नंबर है तो जिनका एक थोड़ा ज़्यादा रहेगा उम्र उनको प्राथमिकता जो है दिया जाएगा। या फिर अगर जन्म डेट भी एग्जैक्ट एक ही है तो आपका जो अंग्रेज़ी का कैपिटल लेटर होता है उसके हिसाब से जो है आपका सिलेक्शन होगा।